तो जय हिंद defence aspirants, welcome back to Target Defence Academy. First time जब हमने Verb का क्लास किया था तो हमने क्या किया था, काफ़ी सेक्शन उसमें से कंप्लीट किया था। अब हमारा आता है सेकंड सेक्शन की बात, ठीक है। तो सेकंड सेक्शन की जब बात करते हैं तो हमने ये वाला सेक्शन जो कंप्लीट किया था, बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो कंप्लीट किया था एक बार उसको देख तो ले कि भाई किया क्या था, पढ़ा क्या था। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि पहली चीज़ जो पढ़ी थी वो ये पढ़ी थी कि कैन और कुड में how am I gonna differentiate that when I have to use could and when I have to use can. मुझे कैन का इस्तेमाल कब करना है और कुड का इस्तेमाल कब करना है, ये मैं कैसे डिफरेंशिएट करूंगी या करूंगा, है ना। तो अब देखिए करना क्या है, मैंने उस दिन बताया था जब हम अपने बराबर वालों से बात करते हैं तो हम उन्हें क्या बोलते हैं, हम उन्हें कैन कह के एड्रेस करते हैं। लेकिन वहीं जब हम अपने से किसी बड़े की बात करते हैं तो हम हमें उन्हें क्या कह के एड्रेस करते हैं, तब हम उन्हें कुड कह के एड्रेस करते हैं। जैसे मैंने आपसे कोई बात बोली तो मैं बोलूंगी can I take your pencil बेटा, है ना। बट जब वही चीज़ मैं अपने किसी बड़े से, सपोज हम डायरेक्टर सर से कुछ कहना तो हम कहेंगे could you could I take your pencil sir, ठीक है। तो यानी जब हम बड़े से बात करेंगे तो क्या यूज होगा, could use होगा, और जब हम अपने बराबर वालों से बात करेंगे तो क्या यूज होगा, can use होगा, राइट। चलिए अब आते हैं अपने नेक्स्ट सेक्शन पे, can not वाली बात पे। अब क्या लिखा हुआ है, I can not be able to. Now what is the difference between can not और एबल टू। अब देखिए जब आपको एक सिचुएशन दी गई है जिसमें आपको क्या यूज करने के लिए दिया गया है, can not दिया गया है, और एक सिचुएशन में आपको एबल टू दिया गया है, ठीक है। तो can not और एबल टू में डिफरेंस क्या है, बहुत अच्छी सी बात देखो। Can not का मतलब भी होता है कि हम किसी काम को नहीं कर सकते, और अगर मैं लिख दूं not able to तो उसका ये मतलब है कि हम किसी काम को नहीं कर सकते। तो क्या ज़रूरी है कि जब एक बात को मैंने एक बार क्लियर कर दिया कि मैं ये काम नहीं कर सकती तो मैं उसको दोबारा रिपीट करूं? बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। तो इसका मतलब जब हम किसी भी सेंटेंस की फॉर्मेशन कर रहे हैं, we have to make sure that whenever we are using sentence then it has to be in a same grammatical rule, ठीक है। Can not अगर यूज कर दिया आपने तो can not के साथ एबल टू का कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं आता है। या तो आप उसमें सिर्फ और सिर्फ can not use करिए या फिर एबल टू के हिसाब से not able to लगाइए। अब हम देखते हैं अपने नेक्स्ट सेक्शन में, अब हमें क्या दिया हुआ है, I can not come tomorrow. Why is what right? It was right because can not come tomorrow में हमने क्या बोला, हमने ये बोला कि can not जो है वो कम के फेवर कर रहा है। I can not come tomorrow, मैं कल नहीं आ सकता। और उसी जगह सेकंड सेंटेंस है, it is saying I will not be able to come tomorrow, वो भी यही कह रहा है कि मैं कल नहीं आ सकता। लेकिन दोनों अगर एक यूज हुआ तो दूसरा नहीं यूज हुआ, और दूसरा यूज हुआ तो ये वाला यूज नहीं। That means both of them can be use individually, लेकिन हम एक साथ एक सेंटेंस में जो कि यहाँ लाया गया था जिसमें can not और एबल साथ आया था वो नहीं यूज करते। अब आते हैं अपने नेक्स्ट सेक्शन पे। नेक्स्ट सेक्शन में हमसे क्या कहा गया है, बहुत नया कॉन्सेप्ट नहीं है, बहुत बेसिक चीज है, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। क्या है, माइट और मस्ट और मे। अब देखते हैं भाई इसमें है क्या। तो जब हम बात करते हैं मे की, जब हम बात करते हैं माइट की, जब हम बात करते हैं मस्ट की, ठीक है, तो मे क्या कह रहा है, माइट क्या कह रहा है और मस्ट क्या। मे का मतलब क्या होता है? मे मतलब कि किसी चीज़ की पॉसिबिलिटी है, ठीक है, यानी ये पॉसिबिलिटी की सेंस में भी आता है कि कोई चीज़ के होने की कितनी अनुमान लगाया जा सकता है। ये भी पॉसिबिलिटी के केस में आता है क्योंकि मे का सेकेंड फॉर्म होता है क्या, माइट, है ना। अब देखिए इसमें भी हमने क्या लिखा, पॉसिबिलिटी है, ठीक, दोनों में बात तो सेम लिखी। तीसरे में हमें क्या दिया हुआ है, मस्ट। मस्ट क्या करता है, किसी चीज़ की पॉसिबिलिटी जो होती है या किसी चीज़ की पॉसिबिलिटी को हंड्रेड परसेंट कर देता है, या फिर क्या कह देता है कि श्योरिटी दे देता है, श्योर कर देता है, ठीक है। अब इसमें कहा है पॉसिबिलिटी किस हिसाब से चलेगी, तो मे के साथ कैसे चलेगी, जब मे की पॉसिबिलिटी की बात करेंगे तो मे के साथ हमारी पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है, ठीक। वहीं पे जब हम किसकी बात करेंगे, माइट की, तो माइट की पॉसिबिलिटी कम होती है, ठीक। अब इसको समझोगे कैसे, अब हमने बोला मे, माइट और मस्ट। अब हमारे पास जब ये तीन सिचुएशन आ गई तो इसको हमें फॉलो कैसे करना है कि जब हमारे पास कोई ऐसी बात आएगी जिसमें कोई भी क्लियर इंडिकेशन नहीं दिया कि कोई काम नहीं हो सकता, एक नॉर्मल सी बात बताई बताई जा रही है, जैसे मैंने बोला कि आई मे क्वालिफाई दिस, अब उसके आगे कुछ ऐसा नहीं दिया था जो आपको नेगेटिव सोच दे रहा हो, या उसके पहले कुछ ऐसा नहीं दिया था जो आपको नेगेटिव बता रहा हो। तो यहाँ पे I may pass the exam is a correct sentence. In case अगर मैं उसको लिख के दिखाऊं तो किस तरह से होगा। अगर मैं सेंटेंस लिख रही हूँ आई मे पास द एग्जाम, तो जब मैंने बोला आई मे पास द एग्जाम तो ये अपनी जगह बिल्कुल सही सेंटेंस है, राइट। चलिए अब इसको हम लोग टिक लगा लेते हैं। अब हमारा आया माइट। माइट को हमें कैसे यूज़ करना है, माइट के लिए हमेशा क्या होता है ज़रूरी, माइट के लिए बहुत ज़रूरी है कि जब हम माइट यूज़ कर रहे हैं तो she might not come today as she तो नहीं होगा, she thought to be busy. अब यहाँ पे जब मैंने सेंटेंस लिखा she might not come, might not come का मतलब क्या होता है, जहाँ उसके आने की जो है वो बहुत ज़्यादा कम है क्योंकि वो किसी काम में बिजी दिख रही थी। तो माइट में पॉसिबिलिटी उस चीज़ की कम हो जाती है और उसी जगह मे में पॉसिबिलिटी ज़्यादा हो जाती है। थर्ड हमारे पास सिचुएशन आती है मस्ट। मस्ट क्या कहती है कि भैया हंड्रेड परसेंट है। मैंने बोला ही इज बियरिंग क्या स्टेथोस्कोप in AIIMS, he must be a doctor. ठीक है, एक आपने इसमें कैसे पता किया मस्ट का यूज? देखिए आपको ये पता चल गया कि देखिए मैम यहाँ पे आप यूज कर रहे हो ही इज वियरिंग स्टेथोस्कोप, जो कि एक आइडेंटिटी है एक डॉक्टर की। उसके बाद आपने बोला he must be a doctor, तो मस्ट यानी आपकी सिचुएशन दे रहा है कि एम्स में है, स्टेथोस्कोप पहना हुआ है, तो ऑब्वियसली चांसेस हैं कि वो बहुत ज़्यादा होंगे कि वो डॉक्टर है। ठीक है, चलिए अब इसको हम क्लीन करते हैं, हम नेक्स्ट वाले सेक्शन पे पढ़ते हैं। अब आपके क्वेश्चन देखते जाते हैं और उसके साथ सॉल्व करते जाते हैं। आपको दिया हुआ है इट मे रेन टुनाइट, तो मे की प्रोबेबिलिटी मैंने ऐसे ही बताई थी कि किसी चीज़ की पॉसिबिलिटी की बात करते हैं तो मे की जो पॉसिबिलिटी होती है वो कितनी होती है, हंड्रेड परसेंट नहीं होती है, मे की पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है, बस हमने इतना बोल दिया। तो यहाँ पे सेंटेंस दिया इट मे रेन टुनाइट, सिर्फ एक छोटी सी बात बोली जिसके ना आगे कुछ था ना पीछे कुछ था, जो हमें बता रहा हो कि उसकी कितनी चांसेस है। खाली बोला कि इट मे रेन टुनाइट, हो सकता है रात में बारिश हो जाए। ठीक है, अब आगे देखते हैं नेक्स्ट क्या दे रहा है। नेक्स्ट हमें क्या कह रहा है कि वही चीज़ पे अब मे हम दूसरी तरह से भी यूज़, यानी अभी तो हमने मे ऐसे कैसे यूज़ किया, पॉसिबिलिटी के लिए यूज़ किया, वो हमने पढ़ लिया पिछले वाले में। दूसरा कॉन्सेप्ट क्या आ रहा है हमारा, मे ही यूज़ हो रहा है, लेकिन इस बार पॉसिबिलिटी के लिए ना यूज़ होके इस बार किसके लिए यूज़ हो रहा है, इस बार मे यूज़ हो रहा है हमारे विशफुलनेस के लिए, के लिए यूज़ हो रहा है विशफुल सेंटेंस की रिस्पेक्ट में। ठीक है, तो विशफुल सेंटेंस की रिस्पेक्ट में कैसे, मे यू लिव लॉन्ग, तुम लंबा जियो। अब ऐसा नहीं है कि वहाँ पे पॉसिबिलिटी है कि भाई लंबा जी जाना, नहीं, लंबा जियो विश की जा रही है उस चीज़ की, क्या लगाई जा रही है, एक विशफुलनेस लगाई जा रही है। चलिए अब आते हैं अपने नेक्स्ट सेक्शन पे। जैसे हम अपने नेक्स्ट सेक्शन पे आते हैं हमारे पास एक आंसर ये, ठीक है। अब इसमें देखते हैं कि ये करेंगे कैसे, फॉलो कैसे होगा। यहाँ पे हमें एक सिंपल सी स्टेटमेंट दी है कि अगर प्रिंसिपल क्लॉज प्रेजेंट टेंस में है और सब ऑर्डिनेट क्लॉज के साथ सो दैट या दैट या फिर इन ऑर्डर दैट स्टार्टिंग हो रही है नए क्लॉज की, तो उस केस में सबऑर्डिनेट का क्या होता है, मे का इस्तेमाल करने की ज़रूरत पड़ सकती है। फॉर एग्जाम्पल आपको एक सेंटेंस दिया, we eat so that we may live. What does it mean? It means कि अगर मैं इस सेंटेंस को लिखूं वी ईट और मैं लिखूं वी मे लिव, तो इंडिपेंडेंटली ये दो सेंटेंसेस बन रहे हैं, लेकिन इन दोनों को कनेक्ट करने का काम कौन कर रहा है, तो दैट। अब ये चीज़ यहाँ से यहाँ आई और यहाँ से आई, we eat so that we may live, तो कंप्लीट सेंटेंस क्या बन गया, we eat so that we may live. ठीक है, अब इसमें सो दैट आप बॉक्स में करिए, ये नंबर वन था, ये नंबर टू था। अब इसको बहुत ध्यान से देख लेते हैं, इसको सॉल्व कैसे करना है। अब इसमें लिखा है we eat so that we may live. अब बस बात समझिए, ये पहली बात क्या कह रही है कि हम खाते हैं, बात खत्म हो गई थी, लेकिन उसने क्या बताया, हम खाते हैं ताकि हम जी जाएं, है ना। इसमें अगर मैं इसको हिंदी में लिखूं तो हम क्या लिखेंगे, हम खाते हैं ताकि हम जी पाएं। यानी हमारा कहने का मतलब क्या है कि ये जो पर्टिकुलर वर्ड है वो ये एक सेंटेंस में फरकेट कर रहा था और इसको एक सेंटेंस में फरकेट करता है, यानी ये नंबर वन हो गया, टू हो गया और ये नंबर वन हो गया। अब इसमें आते हैं, इसको समझना कैसे है। जब हमारे पास ये सेंटेंस आया तो हम खाते हैं, दैट मीन्स वी ईट, हम खाते हैं, एक बेसिक बात, ताकि, ताकि मतलब सो दैट हम जी पाए, ही वी मे लिव। तो दोनों बातें अपने आप पे बहुत ज़्यादा निर्भर करी, मतलब उसका खाना किसी रीज़न की वजह से हो रहा है, कोई कॉज है उसके पीछे ताकि वो जी पाए। तो वहाँ पे जब दूसरे वाले केस में ये आएगा तो इसको हम क्या डिक्लेयर कर देते हैं कि ये हो जाता है हमारा सबऑर्डिनेट क्लॉज, क्योंकि ये बात अपने आप में कुछ नहीं है, जब ये हो रही है तभी ये हो रही है। तो यहाँ पे क्या आएगा, ये है हमारा कौन सा क्लॉज है, जल्दी से बताइए। यहाँ पे देखा था हमने प्रिंसिपल क्लॉज। अब ये बेसिक था जो मुझे आपको बताना था, and I think I am been clear to you people. ठीक है, अब हम एक बार फिर से देख लेते हैं अपने रिकैपिचुलेशन के लिए। हमें बोला गया we eat so that we may live, यानी जब इस तरह का सेंटेंस आए जिसमें सो दैट जुड़ा हुआ हो किसी दो भागों में सेंटेंस को डिवाइड करते हुए, तो पहला वाला प्रिंसिपल क्लॉज हो जाता है और दूसरा वाला सबऑर्डिनेट। और जब सबऑर्डिनेट क्लॉज लगता है तो उसमें चांसेस है कि हमें मे जैसा शब्द देखने को मिले। बस इतनी बात थी। चाहो तो इसको अच्छे से लिख सकते हो, प्रॉपरली राइट करने के बाद आप इसको इरेज कर सकते हो। अब आते हैं हमने नेक्स्ट सेक्शन पे। नेक्स्ट सेक्शन हमसे क्या कह रहा है, हमारे पास दे रहा है माइट का प्रयोग। ये मैंने अभी आपको बता दिया था, इसको डिटेल में इतना देखने की जरूरत ही नहीं है। इसमें बोला गया है माइट का प्रयोग लेस पॉसिबिलिटी के लिए किया जाएगा, यानी जहाँ पे किसी चीज़ होने के चांसेस कम है, लेकिन वो सेंटेंस से आपको पता चलेगा। जैसे आप एक बेसिक एग्जाम्पल देखना, अभी कम संभावना के लिए इस्तेमाल होता है माइट, ठीक है, के भाव को व्यक्त करने के लिए किया जाता है। जबकि मे का यूज कब करते हैं, जब हम किसी चीज़ की ज़्यादा पॉसिबिलिटी की बात कर रहे हैं। ठीक, अब यहाँ पे ज़्यादा संभावना की भाव को व्यक्त कर रहे हैं तो वो हमारा मे के साथ यूज होता है। जैसे मैंने अभी यही लिखा होता है एक सेंटेंस, ही मे पास द एग्जामिनेशन, ठीक है, सेंटेंस नंबर वन हो गया ये। और सेंटेंस नंबर टू जो है वो एज इट इज ऊपर वाला है, ही माइट pass the examination. क्या इन दोनों में कोई डिफरेंस है? अगर मुझसे कोई पूछेगा और मुझे ज़ीरो अंडरस्टैंडिंग है और आपको कि मैम जो बताया आपके हिसाब से चले, ये मीनिंग जाएगा कि यहाँ पे मे जो है वो ज़्यादा पॉसिबिलिटी दिखा रहा है कि इस केस में उसके पास क्वालिफाई करने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है, और माइट की बात करें तो ये लेस पॉसिबिलिटी दिखा रहा है। ये क्या दिखा रहा है? लेस पॉसिबिलिटी दिखा, ठीक है। तो ये दो केसेस तो हमारे सामने क्लियर हो गए पिक्चर में। अब हम एक चीज़ देखते हैं कि अब हम इसको समझेंगे तो कैसे समझेंगे। फॉर एग्जांपल अगर मैं इसी को आपको थोड़ा सा वे में बताऊं तो ये कैसे समझ, अब आगे हम गड़बड़ हो गया ना, एक सेंटेंस देखते हैं। अगर मैं लिखती he might pass the exam, तो इसकी लेस प्रोबेबिलिटी है, ये आप कैसे श्योर कर रहे हो? ये हम इसलिए श्योर कर रहे हैं कि जब भाई आप ये वाला सेंटेंस पढ़िए, बट सीइंग हिज इंटेलिजेंट, पर उसकी बुद्धिमत्ता को देखते हुए क्या बोला गया, I do not have much, मुझे उससे ज़्यादा उम्मीद है नहीं। तो ये उम्मीद ना होना रिफ्लेक्ट कर रहा है कि ये चीज़ कैसी है, लेस पॉसिबिलिटी को डिनोट कर रही है। अब इस बात को एक और तरीके से समझिए थोड़ा सा। आपको मैंने उस दिन एक और चीज़ बताई थी, उसको आप देखते हैं कि आपको याद है कि नहीं। मैं कह रही हूँ आपसे, मैंने आपको कुछ वर्ड्स दिए, माइट है, यहाँ पे पास है, फिर यहाँ पे सीइंग है, यहाँ पे आपका डू भी है, नॉट भी है, हैव भी है। मुझे आप ये बताइए, इन सारे वर्ड्स में Verb आ रही है, आप इस बात को बिल्कुल डिनाई नहीं कर सकते, right? Now the only thing you have to do is, I am writing these words over here also. Might is the first word, okay, the second word is pass, the third word is seeing, the fourth word is do not, and the fifth word is have. अब मुझे आप ये बताइए कि अगर मैं इन सारे वर्ड्स को आपको बता दूं और आपसे कहूँ मुझे बताओ भाई ये Verb की कौन-कौन सी फॉर्म है। मैंने फ्लो चार्ट पढ़ाया था स्टार्टिंग ऑफ दी क्लास में, अब मुझे उसी के हिसाब से आपको ये समझा, ठीक है। तो आप इसको समझाइए, फिर हम आपको समझाते हैं। आपके पास फाइव सेकेंड्स हैं, आप इसको रिकैपिचुलेट करिए कि मैम ने क्या बताया था, कौन सी चीज़ क्या हो सकती है। मैं बताऊंगी कि इसको हम कैसे पढ़। चलो एक थॉट दे लो आराम से, दो सेकेंड तीन सेकेंड के लिए, फिर बताएं। वर्ड है might, then you have pass, then seeing, then do not and then have have, ठीक है। चलो।
अब देखते हैं हमें इसको करना क्या है। हमारे पास दिया हुआ है माइट, पास, डू नॉट और हैव, ठीक है। अब इसमें माइट बहुत इंपॉर्टेंट है। माइट के साथ एक चीज़ समझने की कोशिश, ठीक है। माइट के साथ क्या केस है कि माइट हमने पहले पढ़ा था कि माइट किसकी तरह यूज़ हो रहा है, मॉडल की तरह। नहीं भी पढ़ा था तो हम पहले इसमें मेन Verb ढूंढेंगे। तो मेन Verb हमारी अगर देखा जाए तो मेन Verb क्या है, पास है। तो मेन Verb अगर पास है तो हम इसमें लिख देते हैं कि ये क्या है, हमारी मेन Verb है, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट हमारे पे किया हुआ है कि मेन Verb के साथ सीइंग है। सीइंग क्या होता है, आपको क्या बताया था मैंने, सीइंग किसकी तरह यूज हो रहा है यहाँ पे, जीरंड की तरह यूज। सीइंग क्या हो गया, जीरंड हो गया। फिर हमें डू नॉट दिया है। डू नॉट हमारी क्या है, हेल्पिंग Verb है, है ना। ध्यान से देखो सेंटेंस को। और हैव क्या है, हैव हमारा पोजेशन बता रहा है किसी के, तो पोजेशन के केस में आएगा, दैट्स वाई पोजेशन है, this is not a verb. तो ये चीज़ थी जो हमें समझनी थी। अब को मैम इसको हमें फिर से समझ, आपकी बातें हमें समझ नहीं आई, तो ज़रा मुझे ये बताना, पास क्या है, मेन Verb है। मेन Verb के पहले दो ही चीज़ें हो सकती हैं, क्या हो सकती है, या तो वो मॉडल लगे और या वो कोई हेल्पिंग Verb लगे, यानी या तो वो मॉडल ऑक्सिलरी Verb लगे या वो हेल्पिंग Verb के फॉर्म में आए। हेल्पिंग Verb यहाँ है नहीं, तो बचा क्या, मॉडल। तो माइट क्या हो गया, मॉडल, ठीक। Point number one. Point number two दिया है पास। पास क्या है, पास हमारी मेन Verb है, कॉन्सेप्ट खत्म। फिर दिया हुआ है सीइंग। सीइंग क्या है, देखो बट सीइंग यानी he might pass the exam but seeing, हमने पहले ही बताया था कि सी जो होता है वो कैसा होता है, एक ट्रांजिटिव Verb अगर है तो उसके साथ आईएनजी नहीं लगता है। जब वो स्टैटिक Verb होता है तो उसके साथ आईएनजी लगता है, ठीक है, पहली बात। और दूसरी बात तो ये हो गई। अब तीसरी चीज़ इंपॉर्टेंट ये है कि ट्रांजिटिव Verb हो गया, स्टैटिक Verb हो गया। अब तीसरी चीज़ ये है कि सीइंग क्यों लिखा है फिर यहाँ पे किस कॉन्टेक्स्ट में, तो ये जीरंड है, यानी हमने पढ़ा है कि जब कोई Verb इस तरह से इस्तेमाल हो कि वो एक नाउन का काम करे, यहाँ पे यही Verb किसका काम कर रही है, एक नाउन का काम करे, तो हम उसे क्या कहते हैं, हम उसे जीरंड कहते हैं, इसलिए जीरंड, ठीक है। यानी क्या कहा गया कि वो पास तो कर सकता है या वो हो सकता है पास कर ले, लेकिन उसकी बुद्धिमत्ता को देखते हुए मुझे उससे ज़्यादा उम्मीद नहीं है। तो have, do not have, have यहाँ पोजेशन आ रहा है कि I do not have much हो, मुझे उम्मीद नहीं है, ये टेंस के लिए नहीं आया, इसीलिए यहाँ पे पोजेशन दिखा रहा है। डू नॉट आपकी हेल्पिंग Verb है क्योंकि हैव यहाँ पे आपकी मेन Verb के फॉर्म में आ रहा है, main verb have had had चलती है। डू नॉट आपकी हेल्पिंग Verb है, सीइंग आपकी जीरेंड है, माइटी हो गया। ये बहुत ही बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन था जो शायद आपको नॉर्मली क्लियर ना होता अगर आप इसको इतना डीपली ना पढ़ते, ठीक। चलिए अब हम इसकी स्क्रीन क्लियर करते हैं और आते हैं अपने नेक्स्ट पोर्शन की तरफ। नेक्स्ट पोर्शन हमारे सामने बड़ा सुंदर सा दिया हुआ है, हमारे सामने एक सेंटेंस है। उससे पहले कि हम इस सेंटेंस को पढ़ें, मैं एक बेसिकली आपको एक थोड़ा सा आउटलाइन दे दे रही हूँ। तो कुछ नहीं बोला इसमें, ये बोला है।
वही चीज़ जो मैंने बताई थी, अगर हम किसी चीज़ को लेके हंड्रेड परसेंट श्योर हैं, पॉइंट नंबर वन, या फिर हमारे साथ क्या केस बन रहा है कि या तो हम किसी चीज़ को लेके हंड्रेड परसेंट श्योर हैं या हम उस उसकी होने की पॉसिबिलिटी हंड्रेड परसेंट है, ठीक है, यानी हम श्योरिटी ले रहे हैं, तो उस चीज़ के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, उन सारी चीज़ों के लिए हमारा जो टर्म यूज़ होता है वो मस्ट का। अब आप सेंटेंस पढ़िए, he stays in a five star hotel and travels by flight, he must be very rich. अब आपको पहले दो बातें ऑलरेडी बता दी गई जो जस्टिफाई कर रही थी कि वो इस कंक्लूजन पे क्यों पहुंचा। पहली बात आपको क्या बताई गई, उससे बोला गया कि वो भाई ऐसा है फाइव स्टार होटल्स में तो वो रहता है, ठीक है, यानी स्टेज लेता है और ट्रेवल करता है वो फ्लाइट से, तो एक एक इंडिकेशन है कि ये दो चीज़ें वही कर सकता है जिसके पास पैसा होता है, ठीक। तो पैसे की बात आ गई तो फ्लाइट हो गया, मतलब फ्लाइट के थ्रू ट्रैवल कर रहा है, और उसके बाद उस चीज़ पे कंक्लूजन दी गई कि भाई वो पैसे वाला तो होगा और इस बात में आप डाउट भी नहीं करोगे। तो यानी पे आपके जो पॉसिबिलिटी के चांसेस हैं वो कैसे हो गए, पॉसिबिलिटी भी आपकी हंड्रेड परसेंट हो गई, श्योरिटी भी आपकी हंड्रेड परसेंट में आ गई। तो this was a very simple case of must. अब हम देखते हैं नेक्स्ट केस की तरफ। अब एक सिंपल सा सेंटेंस है, अगेन the question arises, ma'am मे तो पॉसिबिलिटी में था, ये क्या लेके आ गई आप, तो बहुत ध्यान से देखिए, अगर मैं लिख रही हूँ मे आई कम इन सर, ठीक, तो यहाँ पे मे का क्या रोल है, यहाँ पे मे का क्या रोल है देखते हैं। May I come in sir मैंने बोला, तो may I come in sir का मतलब है, May I come in sir का क्या मतलब है, may I come in sir का मतलब है यहाँ आप कैसे परमिशन सीकिंग हो, आप यहाँ पे परमिशन सीक कर रहे हो, ठीक है। तो जब यहाँ पे परमिशन सीक की जाती है तो यहाँ पे क्या यूज होता है, ध्यान से देखिए, इसमें प्रश्नात्मक व्यक्तों में किया जाता है और इसमें भी प्रश्नात्मक नॉर्मल नहीं है, वहाँ पे वो परमिशन ले रहा है कि मे आई कम इन, क्या अंदर आ सकूँ। यहाँ पे जब आप किसी चीज़ से परमिशन ले रहे हो तो यहाँ पे may is right, can is wrong, can नहीं आएगा, can I come in sir नहीं आता है, ठीक है, मे ही आएगा। आपके बराबर का कोई है तो आप कैन कह लो, लेकिन आपसे जब कोई बड़ा होता है तो आप उसके लिए मे यूज करते। सिंपल सी बात थी, इतना सोचना नहीं था। एक बार हम इसकी हिंदी रीडिंग लगा लेते हैं ताकि कोई हिंदी मीडियम का बच्चा है तो उसके किसी थॉट प्रोसेस में दिक्कत ना हो, है ना बेटा। मे का प्रयोग सम्मान के साथ निवेदन करने के लिए प्रश्नात्मक व्यक्तों में किया जाता है, ठीक है, यानी सम्मान भी देना है और किसी चीज का निवेदन भी करना है, तो, तो प्रश्नात्मक वाक्य तो होगा, साथ में उसमें निवेदन भी झलकना चाहिए, ठीक है। आगे आते हैं इसके पास, सेंटेंस बड़ा प्यारा सा दिया हुआ है। अब इसमें देखते हैं कि भाई गलती देखने से पहले ये बताइए कि पढ़ना क्या है। पढ़ना ये है कि हमें ये बोला गया कि मे और माइट जो होता है वो ऐसे वर्ड हैं जो ऑलरेडी किसको दर्शा रहे हैं, बताइए। ऑलरेडी वो किसको बता रहे हैं, पॉसिबिलिटी को बता रहे हैं कि किसी चीज़ की होने की कितना अनुमान लगाया जा सकता है। दूसरी बात जो इंपॉर्टेंट याद रखनी है कि वी मे और पॉसिबली दोनों में क्या डिफरेंस है। पॉसिबली जो है उसके साथ क्या केस है, जब पॉसिबली की बात करेंगे उसके साथ ये आएगा, या तो पॉसिबली यूज़ करो, ठीक है, और या आप इसके साथ मे का इस्तेमाल। जब आप मे का इस्तेमाल करते हो तो मे के लिए हम क्या बोलते हैं, मे के लिए हम बोलते हैं कि यू मे कम, तुम चाहो तो आ सकते हो। मैंने बोला it may be possible that you may come. तो यहाँ पे पॉइंट क्या हुआ कि जब हम पॉसिबली यूज़ कर रहे हैं उसके साथ मे नहीं यूज़ करेंगे, मे यूज़ करें तो पॉसिबली। तो उसी तरह का सेंटेंस आपके सामने आया था जहाँ पे वी मे का भी यूज़ हुआ और उसके साथ पॉसिबली का भी यूज़ हुआ, कम टुमारो। तो ये सेंटेंस सुपरफ्लुअस हो गया। सुपरफ्लुअस का मतलब होता है कि मोर देन वन मीनिंग, मतलब two words giving more than one meaning, ठीक है। चलिए अब इसमें देखते हैं हमसे क्या कहा गया है। अब यहाँ देखिए, we may possibly come tomorrow गलत हो गया, और क्या दिया हुआ है, we may come tomorrow is a right sentence, may possibly also a right sentence. Why? Because possibly जब यूज होगा, जब हम क्या यूज करेंगे, पॉसिबली यूज करेंगे तो मे नहीं यूज करेंगे, जब मे यूज करेंगे तो पॉसिबली नहीं, और जब दोनों को यूज कर लिया तो सेंटेंस गलत है, तो दोनों सही, ये गलत। आई बात समझ में? चलो अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट हमसे क्या कहा गया, नेक्स्ट हमसे एक सेंटेंस शैल और विल का रूल आ रहा है। अब शैल और विल में छोटी सी चीज़ें मैं बता दूं, मैं पहले डिवीजन कर देती हूँ तब बताती हूँ तो ईजी रहेगा, है ना। शैल और विल में डिफरेंस कहाँ देखने को मिलेगा। शैल की बात करो, चलो शैल के साथ क्या रूल है, जब हम आई और we use करते हैं तो शैल आता है, ऐसा कहा जाता था। एक और चीज़ कही जाती थी कि जब हम विल का यूज़ कर रहे हैं तो वो आएगा शी के लिए, ही के लिए, दे के लिए, इन सब के लिए आ सकता है, ठीक है, या वी के लिए। लेकिन जब मॉडर्न English है वो कहती है कि नहीं, मॉडर्न English क्या कहती है, मॉडर्न English कहती है कि नहीं भाई ऐसा नहीं है, छोटा सा डिफरेंस है वो हम यहाँ पे लाएंगे। छोटा सा डिफरेंस क्या कहता है, छोटा सा डिफरेंस कहता है कि मॉडर्न English, मैं लिख दे रही हूँ, मॉडर्न शैल और विल दोनों कैसे हैं, एक्सेप्टेबल हैं, दोनों को एक्सेप्ट किया जा सकता है, दोनों कैसे हैं, एक्सेप्टेबल हैं। अब दोनों दोनों जब एक्सेप्टेबल हैं तो उनके साथ क्या केस होगा, जल्दी से देख लेते हैं। अब देखते हैं क्या केस होगा। यहाँ पे जब एक्सेप्टेबल की बात आई तो इसमें सबसे बड़ी चीज़ जो आपको याद रखनी है कि आई, शैल या विल दोनों सही है, ठीक है, यानी नॉर्मल सेंटेंस में सही है। लेकिन जब इंटेरोगेटिव आता है, जब इंटेरोगेटिव आता है तो इंटेरोगेटिव में आई के साथ शैल ही जाएगा और वी के साथ भी शैल ही जाएगा। ये करेक्ट है, ये करेक्ट है। कब? जब ये इंटेरोगेटिव का केस है। एग्जाम्पल के तौर पे देखो कैसे, जैसे सपोज करो मैंने एक छोटा सा सेंटेंस दिया होता और वो सेंटेंस होता शैल आई कम, और एक सेंटेंस दिया होता शैल कम, और एक सेंटेंस दिया होता विल आई, और एक सेंटेंस दिया होता विल बी कम। बहुत दिमाग लगा के आंसर देना है अब, ठीक है। अब हम आंसर देखेंगे कैसे सही है। शैल आई कम सही है क्योंकि अभी हमने क्या बोला, शैल के साथ आई। जब क्वेश्चन पूछेंगे, जब भी हम क्वेश्चन पूछेंगे तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि शैल और वी, मतलब लाइक आई और वी के साथ शैल ही आए। लेकिन जब नॉर्मल सेंटेंस देखेंगे तो विल भी यूज़ हो सकता है, शैल भी यूज़ हो सकता है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट थी जो आपको याद रखनी थी। और इस शैल वी कम, अब ये बताइए हमने कब बताया कि वी के साथ विल नहीं आ सकता? बोला था भाई वी के साथ विल तब आएगा जब normal sentence. We will come सही है, लेकिन शैल वी कम सही है कि गलत है ये जज करना है तो कैसे देखेंगे? वी विल कम सही है और शैल वी कम भी सही है, क्योंकि जब हम क्वेश्चन पूछेंगे तो वी के साथ और आई के साथ शैल ही आएगा, लेकिन जब हम नॉर्मल सेंटेंस बोलेंगे तो विल और शैल दोनों आ सकते हैं। बात यहाँ लिख के बताई थी आपको, तो यहाँ पे शैल लिखा है, वी लिखा है, कम लिखा है, बिल्कुल सही है। फिर आगे लिखा हुआ है will I come, will I come नहीं यूज हो सकता, will we come, will we come use नहीं हो सकता, यानी ये दोनों नहीं है, ये गलत है। बात समझ में आई? एक बार इसको अच्छे से लिख लीजिए, एक बार फिर से याद रखिए, आई और वी के साथ शैल का इस्तेमाल तब होता है जब हम उससे कोई क्वेश्चन बना रहे हैं, जैसे shall I come, shall we come, shall I go, shall we go. लेकिन जब हम नॉर्मल सेंटेंस बना रहे हैं I will go, we will go, तो विल एक्सेप्टेबल है, विल भी लगा सकते हैं और शैल भी लगा सकते हैं, ठीक। अब यही चीज़ आपको समझानी थी और इसी चीज़ को उन्होंने ऊपर समझाया हुआ है, मैं इसको आपको क्रॉस चेक करके दोबारा दिखा दे रही हूँ। Shall go to college tomorrow and he will come with me, fine, this is fine, क्योंकि ही के साथ तो हमने कहा था कि विल आता है, देखिए ना ही के साथ मैंने विल बताया था आपको। अब दूसरा केस क्या बोला है, मॉडर्न English में हम आई और वी के साथ विल का प्रयोग कर सकते हैं जबकि स्वीकार्य है, लेकिन इंटेरोगेटिव सेंटेंस में अब आई और वी के साथ शैल का प्रयोग होना जरूरी है अब भी, इसीलिए ये लिखा हुआ है। तो विल आई गो गलत होगा, शैल आई गो से सही होगा। लेकिन अगर मैं लिखूं आई शैल गो तो ये भी सही है, और अगर मैं लिखूं आई विल गो तो ये भी सही है। क्यों? क्योंकि ये कैसे सेंटेंस है, ये अफर्मेटिव है। ये कैसे सेंटेंस है, ये affirmative sentence. I think I am clear to you. जल्दी से इसको लिख लीजिए, फिर हम नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं।
चलिए हो गई बात, अब आगे बढ़ते हैं कि इसमें कहना क्या चाह रहे हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट पास, ये तो बड़ा सिंपल है लेकिन इसको समझना थोड़ा सा टेढ़ा काम है। मैं आपको सिर्फ और सिर्फ सेंटेंस हाईलाइट करूंगी, आप ऊपर की हेडिंग को एक बार के लिए निगलेक्ट करना, जो कि पॉसिबल ही नहीं है। सामने कुछ लिखा है तो हेडिंग कैसे निगलेक्ट कर देंगे, but still you have to do that. Okay, चलिए अब आगे आते हैं, देखते जाते हैं भाई क्या क्या है हमारी झोली में और फिर हम उसको कवर करने की करेंगे। चलो अब हमने जो हेड रेड से हाईलाइट किया है हम उसी पे फोकस करेंगे कि भाई इसमें करना क्या है। बहुत ध्यान से देखो, एक सेंटेंस दिया है, you shall leave the room at once. आप एक बात बताइए, आपको कोई कह रहा है कि you shall leave the room at once, अब इसमें आपका कहाँ रोल आया? यानी एज अ सब्जेक्ट आप तो अपने मन से अपना काम ही नहीं कर रहे हो, आपको कोई कह रहा है, that means वहां पे आपको क्या मिल रही है, कमांड मिल रही है। You shall leave the room at once, you shall go out of the class. यहाँ पे जो शैल है वो फ्यूचर ना डिनोट करके फ्यूचर इवेंट के साथ साथ क्या डिनोट कर रहा है, फ्यूचर तो है ही है, प्लस कमांड भी शो कर रहा है। आई बात समझ में? नेक्स्ट क्या दिया है, you shall be awarded, I will help you come what may. मैंने कहा जिस तरह तुमने काम किया यू शैल बी अवॉर्डेड, तो यानी शैल बी अवॉर्डेड यहाँ जो आया और यहाँ पे आया I will help you come what may, दोनों में ये दिखा रहे हैं कि चाहे जो सिचुएशन आ जाए मैं तुम्हारी मदद करूंगी या करूंगा, और यू शैल बी अवार्ड, जो तुमने काम किया तुमको तो इसके लिए अवार्ड मिलना ही चाहिए। तो दोनों केसेस में किसी तरह का क्या किया जा रहा है, एक तरह का वरदान दिया जा रहा है या फिर प्रतिज्ञा की जा रही है। ठीक है, that means what else you can say is this is a promising way, promising way है। ठीक, चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हमसे क्या कह रहा है। नेक्स्ट हमसे बोला है trespassers shall be prosecuted. Do you know the meaning of trespassers? Let me tell you. Trespassers उनको बोला जाता है जो आवारा होते हैं। क्या होते हैं ट्रिपासर्स? क्या होते हैं? आवारा होते हैं। ठीक है, तो आवारा लोगों को हम क्या कहते हैं, ट्रिपासर्स शैल बी प्रोसिक्यूटेड। तो इसी चीज को यहाँ पे बोला गया है। अब देखते हैं इसमें क्या दिया है। सिंपल है, इसमें बोल रहा है कि ट्रिपासर शैल बी प्रोसिक्यूटेड। दूसरा दिया है I will punish you, I will punish. अभी बताइए कोई और आपसे कह रहा है आई विल पनिश यू, तो आपसे प्यार से नहीं बोल रहा, वो आपको किसी तरह की थ्रेट दे रहा है, किसी चीज का डर बैठा रहा है। मैं क्लीन कर देती हूँ फॉर योर कंफर्टनेस। ठीक है, थ्रेट यानी डर दिखा रहा है, इस वाले में भी डर दिखा रहा है। शैल बी प्रोसिक्यूटेड मतलब उनको गिरफ्त में लेना चाहिए, तो ये भी एक तरह का थ्रेट है, एक तरह का डर है। यानी शैल के कितने मल्टीपल डायमेंशंस हो सकते हैं, जिस जिस तरह से उसका इस्तेमाल होता है वो दिखाया गया है। अब एक इंपॉर्टेंट है डिटर्मिनेशन। भाई डिटर्मिनेशन क्या होता है? डिटर्मिनेशन मतलब मैंने कहा कि मैं ये पेपर क्लियर करूंगी और मैं सबको दिखाऊंगी कि मैं भी कर सकती हूँ। अब इसमें आपने क्या बोला? आपने बोला तो सारी बात फ्यूचर में, लेकिन आपकी एक अपने आप में डिटर्मिनेशन दिख रही है, अपने आप में एक दृढ़ संकल्प दिख रहा है। तो उसी दृढ़ संकल्प की बात करें कि I will work hard and score good marks. आपने खुद से बोला कि I will work hard and score good marks, यानी ये एक फ्यूचर इवेंट को तो डिनोट कर ही रहा है और फ्यूचर इवेंट के साथ एक और चीज़ दिखा रहा है जो कि क्या दिखा रहा है, एक बहुत ज़्यादा अपने आप में क्या है, डिटर्मिनेशन है। ठीक है, क्या है, डिटर्मिनेशन है, अपनी आप से एक वादा है जो कि सेल्फ डिटर्मिनेशन के अंडर आता है। फिर मैंने आपसे बोला कि you shall be here for the meeting, और मैंने बोला I will have to finish this work, I will have to finish this work. ठीक है, अब एक बात बताओ, इसमें बोल रहा है I will have to finish this work, तो इसमें कहीं मैम कह दो कि कंपल्शन के लिए तो आप कहती हो कि मस्ट आता है, पर अगर मस्ट नहीं आया तो क्या आएगा? तो मस्ट नहीं आया तो शैल भी आ सकता है या फिर विल भी आ सकता है। ठीक है, excuse me for the writing. अब इसमें क्या दिया हुआ है, you shall be here for the meeting, तो ये जो है वो आपसे कोई कह रहा है कि तुम्हें यहाँ मीटिंग के लिए रहना है, ठीक है, पहली बात। और दूसरी बात क्या बोली गई है, I will have to finish this work, तो हैव टू जो है वो क्या दिखा रहा है, हैव टू वहां पे कंपल्शन लगा रहा है। अभी मैं समझाने के बाद आपको एक एक एग्जाम्पल देके पूरा बताऊंगी, तो you don't need to take any kind of stress over, ठीक। चलिए अब कंपल्शन कैसे दिखा रहा है, मैंने बोला I have to finish this work, भाई कल सबमिट करना है मुझे, आज खत्म ही करना पड़ेगा। इस चीज के साथ भी कंपल्शन देखने को मिली, जबकि यहाँ पे विल का इस्तेमाल हुआ था। अब आगे देखते हैं भाई और क्या है हमारे पास। अब ये देखिए इंटरेस्टिंग सा केस, इस तरह के क्वेश्चन को जो आपके सामने लिखा है, पहले मैं डिफाइन करती हूँ कि इसको कहते क्या है और फिर हम पढ़ेंगे कि एक्चुअल में ये है क्या। यहाँ पे हम किसकी बात कर रहे हैं, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं क्वेश्चन टैग की। अगर हम इसको और खूबसूरती से लिखें तो कुछ इस तरह से जाए, ठीक है, क्वेश्चन टैग। अब क्वेश्चन टैग पे एक बात मैंने आपसे पूछी और मैंने उसी पे क्वेश्चन, मैंने कहा यार चल साथ में डांस करते हैं, करें क्या, है ना, या चल साथ में पढ़ते हैं, या चलो साथ में पढ़ें, पढ़ा जाए क्या, ठीक है। उसी चीज को पूछा जा रहा है। एक सेंटेंस है उसमें बोला गया लेट अस, यहाँ डांस लिखा है, मैं लिख लेती हूँ लेट अस स्टडी टुगेदर, जो कि आप लोग कभी टुगेदर तो स्टडी नहीं करते हो, अकेले ही पढ़ पाते हो, ठीक है। तो लेट अस स्टडी टुगेदर दिया हुआ है और उसके बाद उसी चीज पे बोला गया है शैल we, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है बेटा, वी क्यों आया, एक क्वेश्चन आएगा मैम ये बताइए आप कैसे पहचान लेते हो कि लेट अस के साथ वी आएगा। मेरे को लगता है ये आएगा ही नहीं क्वेश्चन, क्योंकि अस आया हुआ है तो अस के साथ जो उसका सब्जेक्ट जाएगा फॉलो होगा ऑब्जेक्टिव केस में, वो सब्जेक्टिव केस में वो वी होगा। तो लेट अस स्टडी टुगेदर, यहाँ पे एक बात की क्या लगाई गई, प्रोबेबिलिटी लगाई गई। या यहाँ पे लेट अस की जगह लिखा होता Let's let's study together. तो दोनों एक तरह से एक ही तरह के रेसिप्रोकेशन है, रेसिप्रोकेशन है। यहाँ क्या कह रहा है कि लेट्स से शुरू होने वाले इंपरेटिव सेंटेंसेस के क्वेश्चन टैग में भी शैल का प्रयोग होता है। यानी लेट अगर आ गया तो मतलब इसमें जो क्वेश्चन होगा वो विल या शैल के साथ फॉलो करेगा, जिसमें ज़्यादा प्रोबेबिलिटी शैल की है। तो this is something you have to keep in mind, right. अब इसमें हम देखते हैं कि हम और क्या समझ रहे हैं। हम फिर से एक बार इसको अच्छी बात समझ लेते हैं कि अगर मेरे पास सेंटेंस में लेट या लेट्स आया, let's do this, let's do that, ठीक, तो उसके लिए जब हम उसी बात पे क्वेश्चन करेंगे तो उसमें हमेशा शैल का इस्तेमाल होगा, ना कि विल का। तो शैल का जब इस्तेमाल होगा तो लेट्स या अस या फिर लेट्स के शुरू होने वाले इंपरेटिव सेंटेंस क्वेश्चन टैग में भी क्वेश्चन टैग में भी शैल आएगा। तो लेट अस डांस टुगेदर था तो उसके साथ शैल we follow करा। आई बात समझ में? क्लियर हो गया? एक बार फिर से देख लो, एक सेंटेंस एक एग्जाम्पल के लिए लिख दे रही हूँ, छोटी सी बात है। लेट्स मूव ऑन, ठीक है, एक नॉर्मल सेंटेंस दिया मैंने कहा इसका क्वेश्चन टैग बनाओ। अच्छा इसका क्वेश्चन टैग बनाना है, इसमें क्या है मैम, लेट्स मूव ऑन है, आप लिख दीजिए लेट्स मूव ऑन। अब लेट्स के लिए हमने क्या बोला था कि विल का इस्तेमाल होगा या शैल का होगा, शैल वी, ये आपका आंसर हो जाएगा, शैल इस्तेमाल लेट्स के साथ। Simple is that, it was very simple, I suppose you must have got it. ठीक है, अब इसको क्लीन करते हैं, बढ़ते हैं आगे और आता है हमारा नेक्स्ट सेक्शन। अब बड़ा प्यारा सा वही चीज़ें हैं जो हम पूछ रहे हैं और बार बार आ रही हैं। यहाँ पे जो दिया हुआ है वो हमसे क्या कह रहा है, उससे पहले मैं बता दूं कि कहना क्या जा रहा है। देखो कैसे क्या है, जैसे शैल है तो शैल इतने सारे केसेस पढ़ लिए, लेकिन एक चीज़ और याद रखना कि शैल को सजेशन के लिए भी हम यूज़ कर सकते हैं। तो जब सजेशन के लिए यूज़ होगा तो हम कैसे समझेंगे उस चीज़ को? बहुत ध्यान से अपनी स्क्रीन को देखो, आपको क्लिक के क्या बताया गया, आपसे बोला गया कि शैल का प्रयोग सजेशंस को व्यक्त करने वाले इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस में होता है। यानी पहली बात तो ये याद रखनी है और दूसरी बात ये याद रखनी है कि interrogative questioning sentence first person के सब्जेक्ट के साथ होता है। तो मान लीजिए आपको सेंटेंस दिया हुआ है shall we talk to the management, shall we talk to the management, यानी एक तरह से एक सजेशन लिया जा रहा है। क्या जैसे आपसे मैं बोलूँ आपको क्या लगता है क्या रिश्ते की बात की जाए, या आपको क्या लगता है क्या जॉब देने की बात की जाए, तो आप एक तरह से पूछ नहीं रहे हो या किसी फ्यूचर इवेंट को सिर्फ नाम के लिए नहीं कह रहे हो। आप उस फ्यूचर इवेंट में क्या लगा रहे हो, सबसे इंपॉर्टेंट है आप उस फ्यूचर इवेंट में जो लगा रहे हो वो किसी को दिख नहीं रहा, but that is showing suggestion. ठीक है, shall we talk to the management, इस बात को आप सजेशन के वे में पूछ रहे हो। Shall we talk to the management, हम बात करें मैनेजमेंट से। Shall we go to the party, क्या हम चले पार्टी में। तो इस तरह से आप सजेशन ले रहे हो किसी और से भी, कई लोगों को मिलके। दैट इज द प्लेस जहाँ पे हम शैल का इस्तेमाल करते हैं जब हमें किसी तरह के सजेशन की भी ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, अब चलिए जल्दी से आप इतना लिख लीजिए और उसके बाद हम एक दो सेंटेंस देते हैं। सेंटेंस क्या देना है, एक बेसिक ही ले लो, shall we study together.
अब मैं अगर बोल रही हूँ शैल वी स्टडी टुगेदर, तो इसमें साफ साफ क्या दिखा रहा है कि शैल वी स्टडी टुगेदर क्या दिखा रहा है भाई, सजेशन दिखा रहा है। तो जब सजेशन दिखा रहा है तो सीधी सी बात है कि ये सेंटेंस में शैल का आना बिल्कुल भी गलत नहीं ठहराया जा सकता। ठीक, अब इसको एक बार के लिए रिज्यूमा दे दो, यानी एक बार के लिए इसको रिकैप कर लो, फिर हम आगे देखते हैं कि आगे हम क्या कर सकते हैं। चलो भाई, अब ये चीज़ तो हमें आ गई, अब देखते हैं नेक्स्ट क्या हो सकता है। नेक्स्ट हमारे पास एक केस आया और वो आया ये शैल एवं विल। ठीक है, शैल एवं विल का प्रयोग हम कैसे करेंगे, तो बड़े ध्यान से देखो। ही सेंटेंस को देखते हैं, ठीक, he hope that he would pass the test. अब बहुत ज़्यादा दुख की बात है क्योंकि उम्मीद तो की थी कि हो जाएगा पर हुआ नहीं। ठीक है, तो he hope that he would he would pass the test. Hoped किस फॉर्म में है मुझे बताइए, Verb की, पहले मैं दूसरा पेन से लिखूँ आप लोगों को समझ में कम आता है। Verb की सेकंड फॉर्म है, तो जब Verb की सेकंड फॉर्म लग रही है तो उसके साथ जो हमारी ये वाली जो मेन Verb है या इसको कह लो जो सपोर्टिंग Verb है, उसके पहले भी जो Verb लगेगी वो भी तो सेकंड फॉर्म में लगेगी, क्योंकि ये तो वी वन है। ठीक, ये वी टू हो गया, तो सेंटेंस का नॉर्मल स्ट्रक्चर समझ में आ गया। फिर से देखो, हमारा सेंटेंस वी टू में शुरू हुआ है, फिर हमारे पास वी वन में आ गई कोई Verb की फॉर्म, इसका मतलब उसके पहले लगने वाली चीज़ वी टू में रही होगी, जो कि ये दिखा रही कि ये पूरी बात जो है पास्ट में ही बोली गई है। ही वुड पास एग्जाम, मतलब उसने उम्मीद की थी कि वो एग्जाम को पास कर लेगा। अगर मैं इसको हिंदी में लिखूँ तो इसमें क्या हुआ, चलिए, उसने उम्मीद की थी कि वो एग्जाम को पास कर लेगा। अब इसमें देखते हैं हमें इसमें समझ में क्या आया। हमें इसमें सिंपली ये समझ में आया कि यहाँ पे एक चीज़ दी हुई है जो कि कह रही है अगर वाक्य पास्ट से शुरू हुआ है तो विल शैल नहीं वुड शुड यूज होता है। ये मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, लेकिन शुड के साथ मैंने और भी केसेस बताए थे कि शुड हमेशा कंपल्शन लगाता है, तो प्रेजेंट के साथ और पास्ट के साथ दोनों में आ सकता है, कोई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हो जाएगी। ठीक है, उसके बाद दरअसल इंडियन तब भी लाग, लग, तब भी लागू लागू होते हैं जब विल शैल के स्थान पर कोई मॉडल का Verb प्रयोग हो। ठीक है, तो इसका मतलब क्या है समझ में आया? अभी देखो मैं समझाती हूँ। अब इसमें ये चीज़ तो बेसिक समझ में आ गई। इन्होंने ये बोला है कि भाई देखो, एक बात तो हमने आपको ये बताई कि यहाँ पे विल शैल नहीं वुड शुड होगा, ठीक, पहली बात। दूसरी बात, he said that he was coming. तो यहाँ पे अगर मैं इसको ये ना लिख के ये लिखूं, इन्होंने जो पहला सेंटेंस लिखा हुआ था अगर आप उसको देख पा रहे हो तो शायद आप ये रियलाइज़ करोगे कि पहला सेंटेंस लिखा था he said that he is coming, ठीक है, ये लिखा होता है। गलत क्यों हो गया, फिर से वही देखो, सेड किस फॉर्म में है, Verb की सेकेंड फॉर्म में है, तो Verb की सेकेंड फॉर्म में है तो उसकी आने वाली जो Verb होगी वो हमारी फर्स्ट फॉर्म में नहीं रह सकती ना, हेल्पिंग Verb तो आपको उसी फॉर्म में लगानी पड़ेगी जिस फॉर्म में सेंटेंस शुरू हुआ है। तो अब ये सेंटेंस हमारा सही है। Is that clear? Are you able to recognise कि कहाँ पे किन चीज़ों को कैसे पकड़ना है? अब बात समझो आगे क्या देखनी है, ठीक है। तो हम करते हैं क्लीन और चलते हैं हम अपने नेक्स्ट सेशन की। सेशन हमारे पास दिया हुआ है, वो हमसे क्या कह रहा है, सिंपल सी बात है, कह रहा है विल शैल नहीं वुड शुड यूज होता है कब, जब वाक्य कभी पास्ट में हो। तो मैंने बोला suppose he said that he would support. अब यहाँ पे जब आया he said that he would support, तो ये जो वुड सपोर्ट है ये वुड किस फॉर्म में है, we to form में है, विल नहीं आया, तो यहाँ पे विल जो है वो नहीं आएगा, we to जो है वुड के फॉर्म में आएगा, ठीक। सपोर्ट we one form में है, नॉर्मल सेंटेंस है, पता कैसे चला यूज होना है, क्योंकि ये किस फॉर्म में था, we to, यानी सेंटेंस किस में है, पास्ट में था, तो हमारा पूरा सेंटेंस पास्ट में होता था, इसलिए यहाँ पे वुड का इंट्रोडक्शन इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। अब एक बात समझने की कोशिश करो कि अब ये चीज़ कह रहे हैं, अब इन्होंने एक चीज़ और बोली है, इसको तुम सोचोगे मैम ये क्या कन्फ्यूजन कर रही हैं। ये नियम तब भी लागू होता है जब विल शैल के स्थान पर कोई मॉडल आए। इसका मतलब समझ रहे हैं आप क्या है, जैसे मान लीजिए यहाँ पे सेंटेंस लिखा होता है he said that he my may come, ठीक है। अब इसको हम कैसे करेंगे, he said that he may come, तो इन्होंने वही बात बोली ना कि ये विल शैल के स्थान पर अगर कोई मॉडल आए तब भी हमें ये वाला रूल फॉलो करना है। यहाँ पे मॉडल क्या आ रही है आप बताइए, यहाँ पे मॉडल आपकी क्या आई, मे आई, तो मॉडल जहाँ है वहाँ पे भी हमें किसका यूज़ करना है, हमें वुड और शुड का यूज़ करना है, मतलब वुड और शुड की तरह ही फॉर्म लेके second form. He say that he may come, नहीं ही माइट कम, ठीक। अब नेक्स्ट मैं लिखूँ, इसी में मैं लिख दूँ he said that he, अब सोच के बताना है इसको, ठीक है। अब इसको चेंज करेंगे, आपने बोला सेड है मैम, सेड तो we to है, we to past denote करता है, तो इसके पास डिनोट करने की वजह से आपको जो आगे लगाया है शैल, इसको चेंज करना पड़ेगा शुड में।
क्योंकि फिर से ये बात है कम तो ऑलरेडी we one form में है, तो ये वाला भी we to form में हेल्पिंग Verb हो जाएगी, इसको फॉलो करेगी ये, और रूल के हिसाब से ये वाले के हिसाब से भी ये बात सही बैठ रही है। आई बात समझ में, क्लियर हो गया। अब दो मिनट के लिए आप इसको विजुअलाइज करो, फिर हम पढ़ते हैं अपने नेक्स्ट सेक्शन जो कि हमारा और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है from the perspective of NDA examination या किसी भी लेवल पे English सॉल्व कर रहे हो बेटा, बिना बेसिक रूल्स आपको नहीं। इसको समझाने से पहले एक छोटी सी बात पढ़ लेते हैं कि कंडीशनल सेंटेंस नाम की चीज़ अगर ज़िंदगी में कभी भी सुनी नहीं है तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि थोड़ा सा आज इसको सुन लिया जाए, क्योंकि ये कहीं ना कहीं गेम जो है चेंज कर सकता है। It is a game changer. मैं लिख भी दे रही हूँ, ये गेम चेंजर है, जिसको ये नहीं आया वो कहीं ना कहीं कुछ क्वेश्चंस गलत करके आएगा। आप पहले एक तरह सोचिए कि वो हम क्या थॉट दे सकते हैं या इसके बारे में क्या कहा जा सकता है, ठीक है। चलिए अब आगे आते हैं नेक्स्ट चीज़ पे। नेक्स्ट हमसे कहा जा रहा है एक सेंटेंस है जिसमें दिया है if I will come I will meet you. अगर मैं इसको लिखूं तो कोई ऐसा बच्चा जो फर्स्ट टाइम पढ़ रहा है वो कहेगा मैम इसमें गलती तो मुझे नहीं दिख रही, आपको दिख रही है तो आप मुझे ये, वरना मैं तो आपको गलत समझ। तो सेंटेंस है if I will come I will meet you. अब ये सेंटेंस एक नंबर है और ये सेंटेंस दूसरे नंबर। अब समझना है इसको बड़े ईजी तरीके से, ही करना क्या। एक बात बताओ, इफ़ आई विल कम, अगर मैं आऊँगा, I will meet you, मैं तुमसे मिलूँगा, दोनों काम अभी हो रहे हैं, लेकिन एक बात है कि ये वाली बात जो है इस पे निर्भर करे, यानी कि ये वाली बात होगी तभी ये वाली बात होगी, ये हो रही है तभी ये हो रही है। तो इस यानी जब एक शर्त पे दूसरी बात हो रही होती है तो इसको हम क्या कहते हैं, कंडीशनल। और अब ये गेम चेंजर क्यों है, क्योंकि बच्चा अगर देखे तो कहेगा मैम क्या गलत है, गलती बताइए ज़रा, ग्रामर में तो कोई गलती नहीं, दोनों का काम जो है फ्यूचर में हो रहा है। तो इसमें समझना ये है बेटा कि जब इस तरह का सेंटेंस होता है तो हमेशा रखना कि जब दोनों बातें हमारे फ्यूचर में करी जाती है तो एक को हम तुरंत का प्रेजेंट इंडेफिनिट मान लेते हैं और एक को हम फ्यूचर इंडेफिनिट। जो पहली बात होती है वो प्रेजेंट डेफिनेट में चली जाती है, तो जब पहली बात प्रेजेंट डेफिनेट में चली जाएगी तो आएगा इफ आई कम, और दूसरी बात फ्यूचर इंडेफिनिट में जाती है जो कि ऑलरेडी सेंटेंस आई विल।
और मेरे लिखने के बाद आप इस बार पढ़िए ज़रा, अगर मैं आया तो मैं तुमसे मिलूंगा, अगर मैं आऊँगा तो मैं तुमसे मिलूंगा। दोनों बातें कह तो एक ही मीनिंग रही है, पर ये वाला गलत था क्योंकि एक टेंस में चल रहा था और ये सही है क्योंकि शर्त पहले पूरी होगी उसके बाद वो काम होगा। ठीक, अब इस चीज़ को आप देखिए फॉलो हुई यहाँ पे कि नहीं। If I will come I will meet you गलत है, जबकि लिखा है if I come I will meet you पूरी तरह से सही है क्योंकि यहाँ पे हमारी Verb उसी यूज हुई थी। ठीक है, तो यहाँ पे इन्होंने क्या बोला, अगर दो कार्य भविष्य में एक के बाद एक और दूसरा कार्य पहले कार्य के होने पर निर्भर हो तो कार्य सिंपल प्रेजेंट टेंस में होगा और दूसरा सिंपल फ्यूचर टेंस। हिंदी में इंग्लिश ट्रांसलेशन करने की आदत होती है जिसकी वजह से हम का, कार्य को भी सिंपल फ्यूचर में कर लेते हैं। अगर मैं आऊँगा आऊँगी तो आपसे मिलेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे अगर मैं इसको लिखूँ, जो मैंने छोटी सी चीज़ छोड़ी है वो यही है कि इसको मुझे लिखना था कि ये किस में रहेगा, प्रेजेंट इंडेफिनेट में रहेगा, ये किस में रहेगा, फ्यूचर डेफिनेट। तो इतनी सिंपल सी बात थी जो आपको समझनी। अब देखते हैं भाई आगे क्या है। आगे देखें अगर बहुत ध्यान से, एक कुछ वर्ड्स हैं जिसको हमें यूज करके कई कई तरह है ना है। सेंटेंस क्या दे रहा है, सेंटेंस सिंपली कह रहा है आपसे, आपको कुछ वर्ड्स दे दिए गए और बड़े प्यारे प्यारे वर्ड्स आपको दे दिया गया इफ, एज सून एज, फिर आपको दे दिया गया इन केस, फिर आपको दे दिया गया प्रोवाइडेड, फिर आपको दे दिया गया, फिर आपको दे दिया गया अनटिल, बिफोर। मैं क्यों लिख रही हूँ ना, कहोगे मैम ऊपर लिखा है आप क्यों लिख रही हो? बेटा लिखने का मतलब ही यही है कि आप उसको कम से कम दूसरी बार भी रीड करो, ताकि जब तक आप रीड नहीं करोगे मल्टीपल टाइम तब तक आपको ये बात समझ में। कहने का मतलब ये है कि इस चीज़ को हम नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे, लेकिन अभी के लिए हम बस इतना याद रख सकते हैं कि जब if, as soon as, in case, provided, ठीक है, एक मिनट रुकिए, अभी इस चीज़ को समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि हम ये क्या समझ। कुलदीप सर वो जी रुक गया वीडियो।